452 बोतल सराबो 11,94,525 नगदी के साथ एक महिला गिरक्तार जी हां अपर पुलिस अधिचक रबिंद्र वर्माव चेत्रा दिकारू कालू सिंग के निदेशन में प्रभारी निरक्षक गोपी गंज कृष्णा अलंद राय की नितितों में टीम का गठन कर मुकबिर की शुष्णा पर चापे मारी के दोरान देशाम सनिवार को थाना छेत्र के ग्राम सभा आमी लौर में अवैध बिक्री हे तूल लाई गई 452 बोतल अलग-अलग ब्राण के अवैध सराग के साथ साथ घर के बॉक्स में रखे सराग की बिक्री के कूली 11,94,500 रुपे बरामत किये गए गोपी गंज कुटवाली और पुलिस चौकी गोपी गंज पुलिस ने सनिवार को रामपूर गंगा घाट के अमर लौर गाउं में छापे मारी कर 452 बोतल सराग के साथ एक महिला को गिरफतार किया इस सूचना पर प्रिभारिन रिक्षेक्टर सांडर अंदरायव है उसकी टीम दुवारा गिराम आमलोर में पहुंच कर पंकर सुकला के घर पर जब तलाशी लिए गई तो वहां से सराग भी मिली और चेकिंग के दोरान वहां से 11,54,500 रुपया भी मिला है इस सर जो पैसा वहां मिला है वो किसे उद्देश से वहां रखा गया था क्या अभी तक जनकारी मिली है अभी तक ये पता चला गया कि सराग कारोबार ये काफी समय से करते आ रहे हैं तो वो पैसा तोहार के वज़े से ये बैंक में नहीं जमा कर पाएं उसी की अरजित आया है और द्वार आजपास के देखे से यह सराव लाते तो इसके संब्ध में भी और जानकारी खिटी की जा रही है और इस तरफ भी ध्यान दिया जाएगा और भविस्टा में इस तरह की कारिवेमें लिफ्ट नहों इस पर ध्यान दिया जाएगा